नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे gulzarilal nanda साहब के बारे में। और अगर आप लोगों ने अपना इतिहास पढ़ा है, अपने देश का इतिहास पढ़ा है, तो आप सभी को मालूम होगा कि gulzarilal nanda को पंडित जवाहरलाल नेहरू की डेथ के बाद, उनकी मौत के बाद कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया गया था। और आप देखिए कि बहुत ही ज़मीनी स्तर से उठकर आए हुए ये लोग थे। और आप देखिए देश की आज़ादी में भी इनका योगदान रहता है। और तभी आप देखेंगे कि आज़ादी के बाद कई समस्याएं हमारे देश के सामने खड़ी हुई थी, उनसे बेहतर तरीके से इन लोगों ने निपटा है, उनका एक तरह से उन समस्याओं का समाधान निकाला है। समझ रहे हैं आप लोग? और कीमत आप समझ सकते हैं कि जो ज़मीन से जुड़ा रहता है वो ज़मीन की कीमत जानता जरूर है। तो आपकी स्क्रीन के सामने gulzarilal nanda की पिक्चर दिखाई भी दे रही होगी, दिखाई दे रही है। और इनके नाम की अगर हम लोग बात करें तो इनका वास्तविक नाम gulzarilal nanda था। और इनका जन्म तिथि की बात करें तो 4 जुलाई अठारह सौ अंठानवे में इनका जन्म हुआ था। जब इनका जन्म हुआ था उस समय हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे, अंग्रेजों का शासन था हमारे ऊपर। इनका जन्म हुआ था सियालकोट, पंजाब, पाकिस्तान में। आप देखते हैं कि पहले पाकिस्तान भी हमारा हिस्सा था, आप समझ रहे हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस तक आप सभी को मालूम है कि पाकिस्तान हमारा हिस्सा था। तो उस समय आप देखिए पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ था। और इनके पिता की बात करें तो बुलाकी रामचंद्र रामनंदा इनके पिता का नाम, माता का नाम ईश्वर ईश्वर देवी नंदा इनकी माता का नाम। पत्नी की बात करें तो लक्ष्मी देवी इनकी पत्नी का नाम, और बेटे नरेंद्र और महाराज कृष्ण मेहता इनके दो बेटे थे। बेटी की बात करें तो पुष्पा नंदा इनकी बेटी का नाम। और एक बात और आपको बता देता हूं, ये हिंदू थे, ये जरूर आप लोग याद रखिए। इनका पाकिस्तान में भले ही जन्म हुआ हो, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उस समय पाकिस्तान नाम का कोई देश नहीं था। अठारह सौ अंठानवे की बात कर रहे हैं, समझ रहे हैं, अंठानवे की। तो आप समझिए कि उस समय तो भारत का ही हिस्सा था, तो वहां इनका जन्म हुआ था। विश्वविद्यालय यानी कि इनकी शिक्षा की बात करें तो फॉर मैन क्रिश्चियन कॉलेज इलाहाबाद से, इलाहाबाद विश्वविद्यालय से ये अपनी पढ़ाई करते हैं। इन्होंने कला में स्नातकोत्तर फॉरेन क्रिश्चियन कॉलेज से की हुई थी और इन्होंने एलएलबी भी इलाहाबाद विश्वविद्यालय से की हुई थी। तो आप कह सकते हैं कि उस समय के जो भी हमारे नेता रहे हैं काफ़ी पढ़े लिखे रहते थे। आप देखिए कि जो भीमराव अंबेडकर साहब थे, एक कानून के ज्ञाता थे, कई डिग्रियां उन्होंने हासिल की हुई थी। उस समय सभी नेता एक तरह से समझदार थे। आज आप देखते हैं कि कोई भी कहीं भी पहुंच सकता है। व्यवसाय की बात करें तो राजनीति करते थे, राजनेता थे और कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। आप सभी को मालूम है कि शुरुआत में कांग्रेस पार्टी का दबदबा था।
इनके शुरुआती सफर की बात करें तो 1921 में इन्होंने महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन में भाग लिया और वे बंबई के नेशनल कॉलेज में अर्थशास्त्र के अध्यापक के रूप में काम कर रहे थे। अध्यापक के रूप में इन, इन्हें छात्रों का बहुत स्नेह प्राप्त हुआ। 1922 से लेकर 1946 तक इन्होंने अहमदाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री में लेबर एसोसिएशन के सचिव के रूप में कार्यभार संभाला। इन्होंने श्रमिकों की समस्या को सदैव समझा और एवं उनका निर्वाह किया। प्रोफेसर की अच्छी जॉब होने के बावजूद gulzarilal nanda ने अपना काम छोड़ आज़ादी की लड़ाई में कूद पड़े और 1932 में सत्याग्रह आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए लेने के दौरान उन्हें जेल की यातना भी सहनी पड़ी। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें दो साल तक जेल में डाला गया। जो आप लोग आज आज़ादी की सांसें लेते रहते हैं ना, आपके जो मन में आता है वो आप करते हैं, कोई बिजनेस करना है, कहीं जाना है आप लोग, तो आपके पास कोई ऊपर कोई पाबंदी नहीं रहती है और हम एक तरह से आज़ाद देश में रह रहे हैं। तो इसके पीछे आप देखिए बहुत सारे लोगों की मेहनत रही है, बहुत सारे लोगों ने अपनी जान दी, देश के लिए शहीद हुए, तब जाकर हमें आज़ादी मिली है। इतनी आसानी से कोई आज़ादी नहीं मिल गई, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि इनके राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 1937 में वह ब्रिटिश राज के अंतर्गत बंबई विधानसभा के सदस्य बनते हैं। उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ उनतालीस तक वह बंबई सरकार में संसदीय सचिव रहते हैं। 1946 से 1950 तक वह श्रम मंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ सत्तावन के लोकसभा चुनाव में उन्हें लोकसभा सदस्य के लिए चुना गया था। और उन्नीस सौ बासठ में आप देखें गुजरात के साबरकांठा निर्वाचन क्षेत्र से उन्हें पुनः लोकसभा सदस्य के रूप में चुना गया। उन्नीस सौ बासठ तिरसठ तक वह पुनः श्रम और रोजगार मंत्री बनते हैं और उन्नीस सौ तिरसठ से छियासठ तक वह गृह मंत्री बनते हैं, होम मिनिस्टर बनते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ से इकहत्तर तक उन्हें पुनः हरियाणा के कैथल लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा सदस्य के रूप में चुना जाता है। 1970 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक वह केंद्रीय रेल मंत्री बनते हैं और उन्नीस सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ से 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ तक पंडित जवाहरलाल नेहरू के निधन के बाद वह कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनते हैं। तो आपको बताया हुआ था ना कि आप देखेंगे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू का की डेथ हो जाती है, उनकी मौत हो जाती है, उसके बाद कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में कौन आते हैं? gulzarilal nanda. 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक लाल बहादुर शास्त्री के निधन के बाद उन्हें पुनः कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया गया। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की मौत के बाद भी उन्हें कार्यवाहक प्रधानमंत्री का पद सौंपा गया था और लाल बहादुर शास्त्री की मौत के बाद भी उन्हें प्रधानमंत्री बनाया गया था। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
इन्होंने कुछ रचनाएं भी लिखी हुई थी, लेखक भी थे। Some aspects of Khadi, approach to the second five year plan, Guru Tegh Bahadur, Sant and saviour, history of adjustment in the Ahmedabad textile, for a moral regulation, some basic consideration, ये इनकी कुछ रचनाएं भी हैं। आपको मालूम होना चाहिए इन्हें पुरस्कार भी दिए गए, भारत रत्न उन्नीस सौ सत्तानवे में और पद्म विभूषण भी मिला हुआ है इन्हें, ठीक है। और भारत रत्न आप सभी जानते हैं कि हमारे भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है, सम्मान है। इनकी मौत की बात करें तो देश के सर्वश्रेष्ठ राजनेता gulzarilal nanda की मृत्यु करीब 100 वर्ष की अवस्था में 15 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को हो गई थी और इनकी समाधि नारायण घाट नामक स्थान पर बनी हुई है और इन्हें एक स्वच्छ छवि वाले गांधीवादी राजनेता के रूप में सदैव याद किया जाएगा। उनकी देश के प्रति सच्ची भावनाएं हर इंसान को प्रेरित भी करती हैं। शुरुआत में आप देखेंगे जो भी नेता हुए हैं उन पर कभी आप देखेंगे कि भ्रष्टाचार के आरोप लगे या उन्होंने कोई धांधलेबाजी की हुई है, ईमानदारी से अपने कर्तव्य को निभाया। और आप देखिए कि जो लाल बहादुर शास्त्री के बारे में आप लोग कई कहानियां सुनते हैं, उनके बारे में आगे चल के हम लोग बात करेंगे अगली क्लास में। कहते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री खाद्यान्न की समस्या से उस समय देश गुजर रहा था, तो उन्होंने आप देखिए कि खुद किसानी की, समझ रहे हैं आप लोग, उन्होंने जहां निवास था उनका प्रधानमंत्री का, वहां भी उन्होंने गेहूं बोवाया हुआ था, बोया हुआ था, समझ रहे हैं आप लोग। और अपने बच्चों से सबसे पहले उन्होंने कहा कि एक दिन आप भूखे रहिए, एक टाइम भूखे रहिए, खाद्यान्न को बचाइए। तो इस तरह के आप समझ सकते हैं कि प्रधानमंत्री इस तरह की बातें कर रहा है। या एक आप लोगों ने कहानी सुनी होगी उनकी धोती की, कि जब वो, वो एक तरह से प्रधानमंत्री बनने जा रहे थे तो उनकी पत्नी ने कहा कि एक धोती ले लीजिए। तो आप देखिए उनका बड़े-बड़े अच्छे जवाब रहते थे कि देश बुरी हालत में है, हम धोती नहीं पहनेंगे। एक कार का भी आप लोगों ने उदाहरण सुना होगा कि उनके बच्चों ने जिद की प्रधानमंत्री बनने के बाद कि एक कार ले लीजिए पिताजी, तो वो कार खरीदते हैं, लोन पर कार लेते हैं। वो अपने जीते जी कार का भुगतान एक तरह से कार के पूरे पैसे जमा नहीं कर पाते हैं, चुका नहीं पाते हैं। उसके बाद इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनती हैं, वो उनका माफ कर देती हैं। और आज आप देखिए कि सरपंच अगर बन जाता है कोई तो वो फॉर्चूनर खरीद कर लेता है, अपना घर भर लेता है, उसकी कई पीढ़ियां खाती हैं उस, उस हराम के पैसे को। तो ये हमारे देश के प्रधानमंत्री का काम रहा है। ऐसे हमारे देश ने नेता देखे हैं, तब जाकर हम लोग यहाँ तक पहुंचे हैं। चलिए, आप लोग अगर किसी और के बारे में जानना चाहते हैं तो उसका नाम बताइएगा, उस पर उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। और ये प्रधानमंत्री की जो सीरीज चल रही है सभी के बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे।